आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आखिरकार ये रेबोजिन डीएसआर कैप्सूल जो हैं ये आपके किस किस बीमारी में काम आ जाते हैं, किस तरीके से आपको इनको खाना चाहिए। तो पूरी जानकारी इसी वीडियो में आज आपको बताने वाला हूँ इन कैप्सूल से रिलेटेड। तो अगर आप अपने यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो जैसे कि आप देख सकते हैं आज हमारे पास हैं रेबोजिन डीएसआर कैप्सूल्स हैं, जिनके अंदर आपको जो दवाई, साल्ट, कॉम्पोजिशन, फार्मूला, ड्रग, जिस भी नाम से आप दवाई को जानते हैं वो आपको Rabeprazole sodium enteric coated and domperidone sustain release capsule देखने के लिए मिल जाते हैं। इसके अंदर आपको दो दवाइयाँ देखने के लिए मिलती है, ये Rabeprazole Sodium और Domperidone. मैं आपको दिखा भी देता हूँ कितनी कितनी क्वांटिटी में आखिरकार आपको दवाइयाँ देखने के लिए मिल जाती हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं Rabeprazole sodium IP twenty M G में और Domperidone आईपी आपको थर्टी एम जी में। उसके सिवा आपको कोई भी इसके अंदर दवाई देखने के लिए नहीं मिलती है। आप यहाँ देख सकते हैं इन दोनों के सिवा आपको कोई दवाई देखने के लिए नहीं मिलती है। तो ये जो दवाई आपकी है ये आपके काम आती है गैस से होने वाली दिक्कत परेशानियों में, जैसे कि आपको खट्टी खट्टी डकारें आना, पेट में जलन, पेट में चुभन, एसिडिटी हो जाना, बदहजमी हो जाना, या आपको जैसे कि मुंह में से बदबू आती है, आपको खट्टी खट्टी डकार आती है, आपके मुंह में से बदबू आती है, आपके सीने में जलन होती है, जो कि आपको गैस से होने वाली दिक्कत परेशानियां हो जाती हैं। ये आपके उन सब बीमारियों में काम आते हैं कैप्सूल। अगर आप में से किसी को भी ऐसी कोई दिक्कत परेशानी है तो आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये डीएसआर कैप्सूल्स हैं तो इनको आप बासी मुँह भी खा सकते हैं सुबह। जिनके आगे आपको डीएसआर लिखा मिल जाए उनको आप बासी मुँह खा सकते हैं, लेकिन अगर जिनके आगे आपको डीएसआर लिखा ना मिले और वो गैस के कैप्सूल हों, जैसे कि ओमीप्राजोल है, पेंटाप्राजोल है, Rabeprazole आते हैं जिसके अंदर आपको Domperidone देखने के लिए नहीं मिलता है, तो अगर उसके आगे डीएसआर आपको नहीं देखने के लिए मिलता है जो आपका प्रोडक्ट नेम होता है, तो आप उनको खाली पेट नहीं खा सकते हैं। लेकिन डीएसआर कैप्सूल्स को आप खाली पेट ताज़े पानी के साथ खा सकते हैं। और ये आपको सुबह सुबह जब आप खाली पेट खाएंगे तो आपको ज़्यादा बढ़िया फ़र्क देखने के लिए मिलेगा, असर देखने के लिए मिलेगा इनका। ओके, तो ये आपके गैस से होने वाली दिक्कत परेशानियों में काम आ जाते हैं। और मैंने आपको बता दिया किस तरीके से आपको खाने हैं। और अगर आपको कभी कभार गैस बनती है तो आप एक कैप्सूल कभी भी ले लीजिए, खाना खाने के दस से पंद्रह मिनट के बाद आप एक कैप्सूल खा लीजिए, वो भी ताज़े पानी के साथ। और अगर आपको ज़्यादा गैस बनती है तो आप इसको सुबह खा सकते हैं और शाम को खा सकते हैं, सुबह खाली पेट और शाम को खाना खाने के बाद, वो भी ताज़े पानी के साथ। आपको ना तो कोई दूध के साथ, ना कोई गुनगुना पानी, गर्म पानी, कैसा भी पानी नहीं, बस ताज़ा पानी लीजिए और खाना खाने के दस से पंद्रह मिनट के बाद एक कैप्सूल खा लीजिए।